हेलो, इस वीडियो में हम match function के बारे में जानेंगे कि match function का काम क्या होता है, इसको किस लिए यूज़ किया जाता है, इसको इस वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे। तो ये जो match function होता है, इसमें हम जब लुकअप एरे लेते हैं तो हम सारी टेबल को नहीं लेते हैं, इसमें हम केवल एक रो या एक कॉलम को ही सिलेक्ट कर सकते हैं। match function में जब हम वैल्यू लिखते हैं तो वो यूनिक होनी चाहिए। जैसे ये हमने यहाँ पे यूनिक वैल्यू लिखी हुई है, यहाँ पे कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू नहीं लिखी हुई है। तो ये जो match function होता है ये हमें रोज़ या कॉलम में वैल्यू की पोजीशन को बताता है। तो ये जो match function होता है इसको हम यहाँ पे रोज़ और कॉलम के ज़रिए समझेंगे। यहाँ पे रोज़ में हमने यहाँ पे वैल्यू लिखी हुई है, जैसे इंग्लिश है, मैथ है, हिंदी है, साइंस है, कंप्यूटर साइंस है, बायोलॉजी है, संस्कृत है। ये जो रोज़ है ये इंग्लिश किस पोजीशन पे लिखा हुआ है, इसको हम match function के ज़रिए निकालेंगे कि इंग्लिश जो है ये किस पोजीशन पे है। तो यहाँ पे हम match function यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे match लिखेंगे, ये match नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करने के बाद ये पैरामीटर्स यहाँ पे आ जाएंगे, जिसमें सबसे पहले दिया गया है लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू का मतलब ये होता है जैसे हम ये इंग्लिश लिखें और आगे हमें यहाँ पे इसकी पोजीशन पता चल जाए तो हम कहाँ पे ये वैल्यूज़ लिखेंगे, उसको लुकअप वैल्यू हम सेलेक्ट करेंगे। तो हम इस सेल को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे हम कोई भी वैल्यू भरेंगे और आगे उसकी पोजीशन अपने आप ही आ जाएगी। ये ए सिक्स यहाँ पे लुकअप वैल्यू लिखी, इसके बाद फिर कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद हम लुकअप एरे, तो लुकअप एरे जो है ये रो यहाँ तक सेलेक्ट की, ये लुकअप एरे हमने यहाँ पे लिया। इसके बाद फिर यहाँ पे कोमा लगाया हुआ है, यहाँ पे हम कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद आगे दिया गया है match टाइप। तो यहाँ पे match टाइप यहाँ पे तीन ऑप्शन आ जाएंगे। फर्स्ट पे यहाँ पे दिया गया है लेस देन, जीरो पे यहाँ पे एग्जैक्ट match और वन पे यहाँ पे ग्रेटर देन दिया गया है। तो हमें यहाँ पे एग्जैक्ट match चाहिए तो हम यहाँ पे जीरो भरेंगे। तो या तो हम यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, ये देखो यहाँ पे एग्जैक्ट match, यहाँ पे डबल क्लिक किया, यहाँ पे जीरो आ जाएगा। जीरो आने के बाद यहाँ पे हम ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद अब हम यहाँ पे लुकअप वैल्यू में यहाँ पे वैल्यू भरेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंग्लिश, ये जैसे इंग्लिश सब्जेक्ट है, यहाँ पे इंग्लिश लिखेंगे और इंग्लिश लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे इसकी पोजीशन आ जाएगी। ये देखो यहाँ पे इंग्लिश भरा, ये इंग्लिश लिखने के बाद एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे वन आ गया। अब किसकी पोजीशन देखना चाहते हैं, जैसे हमने यहाँ पे हिंदी की पोजीशन देखनी है तो हम यहाँ पे इंग्लिश की जगह हिंदी लिखेंगे।
हिंदी लिखा। लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो हिंदी किस पोजीशन पे है, यहाँ पे ये देखो थर्ड पोजीशन पे यहाँ पे हिंदी लिखी हुई है। इसके बाद अगर हम ये देखना चाहते हैं कि कंप्यूटर साइंस ये जो सब्जेक्ट है ये किस पोजीशन पे है, तो यहाँ पे हम कंप्यूटर साइंस भरेंगे। ये कंप्यूटर साइंस हमने यहाँ पे लिखा, इसके बाद एंटर प्रेस किया तो ये देखो कंप्यूटर साइंस की ये जो पोजीशन है ये फिफ्थ पोजीशन है। यहाँ पे ये देखो वन टू थ्री फोर और वो ये फाइव, ये फिफ्थ पोजीशन पे कंप्यूटर साइंस लिखा हुआ है। इसके बाद संस्कृत ये देखना चाहते हैं तो यहाँ पे हम एस के टी भरेंगे। ये देखो एस के टी, इसके बाद एंटर प्रेस किया तो ये सेवन्थ पोजीशन पे आई, ये देखो यहाँ पे दिए गए हैं। तो इस तरह से हम कोई भी वैल्यू यहाँ पे भरेंगे और उसकी पोजीशन यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद ये जो है सभी यूनिक वैल्यू है। अगर यहाँ पे हम कोई डुप्लीकेट वैल्यू भर देते हैं तो डुप्लीकेट वैल्यू में क्या होता है, ये फर्स्ट वाली पोजीशन को लेगा, अगली जो डुप्लीकेट वैल्यू लिखी हुई है उसको नहीं लेगा ये। जैसे यहाँ पे कंप्यूटर साइंस है, यहाँ पे हम कंप्यूटर साइंस भरेंगे, ये हमने यहाँ पे कंप्यूटर साइंस लिखा। लिखने के बाद यहाँ पे इसकी पोजीशन एट्थ भर दी। तो ये जो कंप्यूटर साइंस है यहाँ पे डुप्लीकेट वैल्यू हमने यहाँ पे लिख दी। तो जब हम यहाँ पे कंप्यूटर साइंस भरेंगे तो ये जो कंप्यूटर साइंस है ये जो फर्स्ट नंबर पे है इसको शो करेगा। तो ये जो डुप्लीकेट कंप्यूटर साइंस हमने आगे लिखा हुआ है, जब हम इसकी आउटपुट देखेंगे, ये देखो यहाँ पे हम यहाँ पे कंप्यूटर साइंस ये लिखेंगे, ये देखो कंप्यूटर साइंस लिखा, एंटर प्रेस किया। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये कंप्यूटर साइंस जो फर्स्ट वाला है इसको ही ये यहाँ पे बता रहा है, पोजीशन को बता रहा है कि ये जो कंप्यूटर साइंस है फिफ्थ पोजीशन पे है, लेकिन जो आगे हमने यहाँ पे कंप्यूटर साइंस लिखा हुआ है एट्थ पोजीशन पे, उसको ये यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो जब भी हम यहाँ पे match function पे कोई भी वैल्यू लिखते हैं तो वो यूनिक होनी चाहिए, उसमें कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू नहीं होनी चाहिए। तो ये तो हो गया रो के हिसाब से match function को यूज़ करना। अब हम यहाँ पे कॉलम के हिसाब से match function को यूज़ करना सीखेंगे। तो यहाँ पे शीट नंबर वन पे क्लिक किया, कॉलम में ये जो वैल्यूज़ लिखी हुई हैं इनको match function के ज़रिए इनकी पोजीशन बताएंगे। तो यहाँ पे ये नेम लिखे हुए हैं, match function यूज़ करेंगे कि ये जो अमित लिखा हुआ है किस पोजीशन पे है, रोहित है ये किस पोजीशन पे है, match function के ज़रिए समझेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे match function लिखा इक्वल टू, इसके बाद match, ये match नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे पैरामीटर्स आ जाएंगे, जिसमें कि सबसे पहले दिया गया है लुकअप वैल्यू। तो लुकअप वैल्यू मतलब कहाँ पे हम नेम लिखे कि उसकी पोजीशन आ जाए, तो इस सेल को लेंगे, जैसे ये एच टू, यहाँ पे एच टू आ जाएगा। तो एच टू सेल ये नेम यहाँ पे आ गया है, ये लुकअप वैल्यू है, यहाँ पे हम वैल्यूज़ को भरेंगे और आगे उसकी पोजीशन आ जाएगी। इसके बाद कोमा लगाया, कॉमा लगाने के बाद लुकअप एरे, तो ये जो है हम इसको लेंगे। ये देखो इतनी रेंज हमने सेलेक्ट की, लुकअप एरे ये आ गया। इसके बाद फिर कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन आ जाएंगे, less than, exact match, greater than. तो एग्जैक्ट match चाहिए हमें, तो ये यहाँ पे हम जीरो भरेंगे। तो ये यहाँ पे एग्जैक्ट match यहाँ पे डबल क्लिक किया, जीरो यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद जब हम यहाँ पे कोई भी कॉलम की वैल्यू यहाँ पे भरेंगे उसकी पोजीशन यहाँ पे आ जाएगी। अब देखो यहाँ पे अमित किस पोजीशन पे है, इसको देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे अमित भरेंगे। अमित यहाँ पे भरा, एंटर प्रेस किया तो अमित जो है यहाँ पे फर्स्ट पोजीशन पे है। अब हम यहाँ पे रोहित को देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे रोहित भरेंगे। ये रोहित लिखा, इसके बाद एंटर प्रेस किया तो ये जो रोहित है ये सेकंड पोजीशन पे है। इसके बाद हम ये देखना चाहते हैं कि ये जो दिनेश है ये किस पोजीशन पे है, तो यहाँ पे हम दिनेश भरेंगे। यहाँ पे ये देखो ये दिनेश लिखा, लिखने के बाद एंटर प्रेस किया तो ये देखो दिनेश जो है ये सिक्स्थ पोजीशन पे है, ये आ गया यहाँ पे, ये इसकी पोजीशन आ गई, दिनेश यहाँ पे सिक्स्थ पोजीशन पे है। तो इस तरह से हम रोज़ में वैल्यूज़ की पोजीशन को या कॉलम में वैल्यूज़ की पोजीशन को match function के ज़रिए चेक कर सकते हैं कि इसकी पोजीशन कौन सी है। तो इस वीडियो में हमने match function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।